दोस्तों, आज मैं आपको एक ऑफिशियल तरीका बताऊंगा जिससे जो है आप अपने डिवाइस को फास्ट कर पाएंगे। जैसे कि आपको पता ही है कि हैंगिंग प्रॉब्लम हर एक डिवाइस में आती है, चाहे आप कितना भी महंगा डिवाइस ले लें, आपके फ़ोन में हैंगिंग प्रॉब्लम आती ही है, ठीक है। आपका डिवाइस स्लो चलना स्टार्ट हो जाता है, बहुत सारी प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है। तो मेरे पास जो डिवाइस है ये सैमसंग गैलेक्सी सैमसंग का डिवाइस है, Samsung Galaxy A fifty one, और ये सभी डिवाइस में ये प्रॉब्लम आती है। ज़रूरी नहीं है कि आप महंगा डिवाइस रखें या सस्ता। तो आज मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑफिशियल ट्रिक्स बताऊंगा, आपकी सेटिंग्स बताऊंगा आपके फ़ोन की। उसके बाद जो है आपका डिवाइस काफ़ी फास्ट वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे इस तरह की वीडियोस जो हैं अपलोड होती रहती हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जो हमारी सेटिंग वो कहाँ पे मिलेंगी, सबसे कॉमन सेटिंग है, ये सबको पता होती है, लेकिन मैं आपको पूरे यहाँ पे ट्रिक बताऊंगा, तो ध्यान से देखना। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको प्ले स्टोर पे जाना होगा यहाँ पे, ठीक है। तो प्ले स्टोर में मैं क्यों जा रहा हूँ, आप आप बोल रहे हैं कि डिवाइस मेरा स्लो वर्क करता है, लेकिन प्ले स्टोर से क्या लिंक है? तो दोस्तों, प्ले स्टोर से ही लिंक है। पहला जो ट्रिक है ये प्ले स्टोर से ही है। आप जो भी एप्लीकेशन यहाँ पे डाउनलोड करके बैठे हुए हैं या फिर करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो आप प्ले स्टोर से ही करते हैं और प्ले स्टोर से ही सब कुछ यहाँ पे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपने जाना है, ठीक है, प्ले स्टोर में जाना है। फिर उसके बाद आपने यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है, ठीक है, कर दिया। फिर यहाँ पे आपने सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाने का ऑप्शन मिलता है आपको ऑटो अपडेट ऐप्स। दोस्तों ऑटो अपडेट ऐप्स, तो दोस्तों आपने क्या करना है, इसको ओवर ऑन एंड नेटवर्क पे होगा या फिर ओवर वाईफाई ओनली होगा, आपने डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स पे कर देना है। इससे क्या होगा, आपकी जो फ़ोन की जो सिस्टम की एप्लीकेशन है, आपने जो एप्लीकेशन डाउनलोड करके रखी हुई है, उनकी उनको जब अपडेट आएगी तो वो ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होंगे, वो आपको जाके खुद अपडेट करने होंगे। इससे क्या फ़ायदा होगा, ये फ़ायदा होगा कि आपकी जो सिस्टम की एप्लीकेशन होती है या फिर आपकी आपकी आपने कोई एप्लीकेशन डाउनलोड की है तो वो अपडेट होती रहती है और आपके डिवाइस में जो है उसका एरिया जो है बड़ा हो जाता है और आपका डिवाइस स्लो होना स्टार्ट हो जाता है, हैंग आपके डिवाइस में हैंग प्रॉब्लम आ जाती है। मान लो कि कुछ एप्लीकेशन ऐसी हैं कि वो आप चाहते नहीं कि वो अपडेट हो, ठीक है, होती है ना एप्लीकेशंस, कुछ एप्लीकेशन ऐसे होते हैं कि आप चाहते हैं कि अपडेट नहीं ना ही हो तो ठीक है, लेकिन वो आपके बैकग्राउंड में अपडेट हो जाती हैं और मान लो कि वो पहले चालीस एम बी की थी, वो अपडेट हो गए अस्सी एम बी की होगी, उससे क्या होगा, आपकी मेमोरी भी भरेगी और आपका डिवाइस भी स्लो हो जाएगा। आप समझ गए ना। तो आपने ये ऑप्शन यहाँ पे बंद ही रखना है। आप नेक्स्ट सेटिंग के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। तो नेक्स्ट सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाना है, ठीक है। फिर आपने जाना है यहाँ पे अबाउट फ़ोन पे, ठीक है। अबाउट फ़ोन पे चले गए तो अबाउट फ़ोन पे जाने का सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे आपने जाना है। फिर यहाँ पे बिल्ड नंबर पे सात बार क्लिक करना है, one two three four five six seven, ठीक है। इसको पासवर्ड मांगेगा, आपने पासवर्ड जो रखा अपने फ़ोन का पैटर्न वहाँ पर डाल देना है, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, आपने बैक आ जाना है।
बैक आ गए तो बैक आने के बाद आप नीचे को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको डेवलपर ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ऐसे शो नहीं होता, ठीक है। तो ये एक हिडन सेटिंग है, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पे रनिंग सर्विसेज का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, आपने सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारी एप्लीकेशन मिलेंगी जो आप चाहते नहीं कि वो रन करें, बैकग्राउंड में रन कर रही हैं, तो आपने उन्हें सिंपली जाके क्लोज़ कर देना है। सिंपली जो यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन तो ज़रूरी है, लेकिन कुछ एप्लीकेशन ऐसी हैं वो बैकग्राउंड में रन रन कर रही हैं, तो उनको आपने यहाँ से डिसेबल कर देना है। सिंपली कुछ नहीं करना। मान लो बिक्सबी वॉइस मुझे नहीं चाहिए तो यहाँ से आप बंद कर सकते हैं स्टॉप पे, ठीक है। स्टॉप करेंगे और ये आपकी सर्विस यहाँ पे बंद हो गई। तो और भी ब्लूटूथ अगर आपके बैकग्राउंड में रन कर रहा है तो इसको भी यहाँ पे स्टॉप कर दो। मतलब कि जितनी भी यहाँ पे एप्लीकेशन आपकी बैकग्राउंड में रन कर रही है आपने स्टॉप कर देनी है। उसके बाद आपका डिवाइस गोली की तरह फास्ट चलेगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है आपके फ़ोन की, जो कि करना बहुत ज़रूरी है। आप किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस में सेटिंग को ढूंढ सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।